<clears throat> जैसे क्वेश्चन है y बराबर m cos inverse x, e to power m cos inverse x, तो पहले तो आपको दो बार डिफ्रेंशिएट करना ही करना है इसको है, और दो बार डिफ्रेंशिएट करके उसको एन बार डिफ्रेंशिएट करना है। तो पहले तो उसको एक बार डिफ्रेंशिएट करते हैं, y one is equal to, कुछ ज़्यादा है, वाई वन टेढ़ा बन गया तो राइटिंग बड़ी गंदी है, करें क्या, वाई वन तो इसका क्या होगा, e to power m cos inverse x, और इसको फिर फिर करेंगे तो minus m upon under root one minus x square ही तो आएगा। यानी इसको ले सकते हैं, इसको इधर ले आओ, under root one minus x square y one is equal to minus m, ये फिर वाई लिखा हुआ है तो काय के लिए हम लफड़ा करें, यही लिख दें। तो ये आपका इक्वेशन नंबर टू बचेगा, ठीक है। वाई वन यहाँ से निकाल चुके हैं आप। अब आप अगेन डिफ्रेंशिएट कर दो, अगेन डिफ्रेंशिएटिंग इक्वेशन टू, तो देखो यहाँ लगेंगे प्रोडक्ट रूल, तो first function one minus x square और वाई वन का differentiation y two plus second function y two, इसका करेंगे क्या आएगा, one by two under root one minus x square और इंटू माइनस का टू एक्स, यहाँ पे आएंगे तो माइनस का एम वाई वन हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका अंडर रूट, ये क्या लिख रहे हो, ये वाई वन है ना, अंडर रूट एलसीएम ले लेंगे, ये टू टू कट जाएगा ना, ये एलसीएम लेंगे तो ये आ जाएगा one minus x square y two minus x y one upon आएगा ना, इसको उधर ले जाओ, minus m under root one minus x square into y one. भाई ये अपान वाला चीज़ उधर मल्टीप्लाई में आ जाएगा ना। अच्छा वाई वन आप निकाल चुके हैं, वाई वन के लिए ये निकाल चुके हैं ना आप, तो यहाँ रख दिया रख दिया जाए उठा करके, कोई दिक्कत। तो कहाँ पर रखें वाई वन की वैल्यू, देखो ज़रा समझिएगा, हम यहाँ नहीं रखेंगे, जहाँ मुझे इजी लगेगा वहाँ रखेंगे, क्योंकि इसको एन बार डिफ्रेंशिएट करना है। अगर मैं इसको डिफ्रेंशिएट करूँगा ना तो नानी याद आ जाएगी। तो ऐसा करते हैं, इसकी जगह इसकी जगह क्या ले सकते हैं, देख सकते हैं ना, यहाँ नहीं, इसको नहीं टच करेंगे, इसको हटाएंगे, root one minus x square y one क्या रखेंगे, माइनस एम वाई, जानबूझ कर रख रहे हैं हम, नहीं भी रख सकते हैं लेकिन इसको एन बार डेरिवेट नहीं कर सकते ना हम, तो आ जाएगा one minus x square y two minus x y one is equal to minus m, इसको क्या लिखेंगे, माइनस एम वाई, तो प्लस एम स्क्वायर वाई हो जाएगा। हमने यहाँ क्या किया है, यूजिंग इक्वेशन टू किया है, तो ये आपका Differentiation हो गया, कितनी बार, दो बार हो गया। सबको एक तरफ ले आओ तो आएगा one minus x square y two minus x y one minus m square y बराबर जीरो। ये क्वेश्चन नंबर आ गया थ्री।
दो बार गलती ना हो कहीं पर, गलती हो गई तो गड़बड़ हो गया, जरा सा भी हुआ तो ये आपका एक क्वेश्चन डाल दो। अब इसको एम टाइम डिफ्रेंशिएट कर दो, n time, differentiating n times, differentiating n times. देखो यहाँ क्या लिखेंगे, d n of y two into one minus x square minus d n of x y one minus d n of m square y is equal to zero. यहाँ पर वाई टू को मानेंगे यू और वन माइनस एक्स स्क्वायर को भी मानेंगे, तो आए क्या आएगा, d n of y two into one minus x square plus n c one d n minus one of y two into d of one minus x square plus n c two into d n minus two of y two into d two of one minus x square. ये अलग कर दीजिएगा, ये करली ब्रैकेट बंद कर दो, ये अलग अलग पोर्शन के हैं। अब देखो यहाँ पे आइए, माइनस बड़ा ब्रैकेट, यहाँ पे क्या आएगा, d n of y one into x plus n c one d n minus one of y one into d of x, इतने रहेगा ना। अच्छा यहाँ तो अकेला वाई है ना, तो ये डायरेक्ट आपका होगा minus y square y n बराबर जीरो, डायरेक्ट हो जाएगा ना। यहाँ देखिए जब वाई टू को करोगे तो ये आएगा one minus x square, y two का डिफ्रेंसिएशन क्या हो जाएगा, y n plus two plus n c one की वैल्यू क्या होती है, एन सी वन एन होता है, इसको एन माइनस वन बार करो कितना आएगा, वाई एन प्लस वन, इसको एक बार करो माइनस का two x plus n c two value n, n minus one upon two into one, इसका हो जाएगा वाई एन, इसका होगा माइनस का टू, ये माइनस अंदर ले जा रहे हैं, माइनस इसको एक बार करोगे तो y n plus one into x minus n y n minus m square y n is equal to zero. अब लेंदी तो होगा ही होगा भाई, सिंपल सी बात है। देखो कैलकुलेट करते हैं हम, तो ये आ जाएगा one minus x square y n plus two. देखो वाई एन प्लस वन यहाँ भी है और वाई एन प्लस वन यहाँ भी है, तो हम ऐसा करते हैं प्लस ये माइनस का हो जाएगा, माइनस का two n x y n plus one minus का x y n plus one, y n यहाँ भी है, वाई एन यहाँ भी है, वाई एन यहाँ भी है, तो यहाँ लिखेंगे माइनस टू टू कट जाएगा, n n minus one y n minus n y n minus m square y n is equal to zero.
अब थोड़ा इसको कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। तो ये आ जाएगा one minus x square y n plus two minus, देखो ध्यान से, ये टू एन प्लस वन आएगा, एक्स बाहर आ जाएगा, वाई एन प्लस वन आएगा, माइनस कॉमन ले लो पूरे में से, और यहाँ ब्रैकेट खोल दो, n square y n minus n y n plus n y n plus m square y n is equal to zero. ये एन वाई एन कट गया, तो ये क्या आ गया आपका, नोट करिए यहाँ तक। अब आप क्या करेंगे, question one two three four, putting x is equal to zero in equation one two three and four, इन सब में एक्स को जीरो रख दीजिए उठा करके। देखिए जब आप y वाले में रखेंगे तो y बराबर क्या था, e to power m cos inverse x, तो y एट जीरो करोगे तो आएगा e to power m cos inverse zero. Cos inverse zero की वैल्यू क्या होती है, pi by two, cos ninety one होता है ना, जीरो होता है ना, तो यानी इसकी वैल्यू आएगी e to power m pi by two. जब वाई वन वाले में रखोगे तो क्या आएगा, y one at zero is equal to minus का m into e to power m pi by two. और जब टू में रखोगे तो आएगा वाई टू एट जीरो बराबर m square y at zero, और वाई एट जीरो आप निकाल चुके हैं तो आएगा m square e to power m pi by two, ठीक है। और जब इसमें रखोगे तो क्या आएगा, y n plus two at zero, ये तो पूरा स्टेप जीरो हो जाएगा, minus n square plus m square y n at zero बराबर जीरो, तो ये आ जाएगा y n plus two at zero is equal to n square plus m square y. बस यहीं से आपकी गाड़ी स्टार्ट होगी। क्वेश्चन नंबर फाइव डाल दीजिएगा, यहाँ नोट कर लीजिएगा, वाई एट जीरो आपने क्या निकाला है, वाई निकाला है e to power m pi by two, y one at zero क्या निकाला है, m square sorry m minus का m e to power m pi by two, और वाई टू एट जीरो क्या निकाला है आपने, m square e to power m pi by two, ठीक है। और ये तो हम यूज़ करेंगे। अब देखो ध्यान से, पहला केस लिया कि एन इज ऑड, तो एन की वैल्यू हम क्या लिखेंगे, one three five and so on. बाद में वाई एन लाने के लिए क्या करेंगे, वो बात की बात है। जब एन को आप वन लिखोगे तो यहाँ क्या हो जाएगा, वाई थ्री एट जीरो हो जाएगा, यहाँ क्या आएगा, one square plus m square, और ये आएगा वाई वन एट जीरो, और वाई वन एट जीरो क्या निकाल चुके हैं आप, minus m e to power pi by m pi by two, तो ये आ गई value one square plus m square, ये आया minus m e to power m pi by two. समझ में आई बात नहीं आई, ठीक है। फिर आपने एन को थ्री रखा, कहाँ रख रहे हैं, इन इक्वेशन फाइव, एन वन रखा तो उधर वन आया, इधर थ्री आ गया, तो वन का इस्तेमाल कर लिया हमने यहाँ पर। जब एन को थ्री रखेंगे तो इधर फाइव आएगा, इधर थ्री हो जाएगा, इसीलिए तो हम निकाल रहे हैं भाई। वन रखा तो यहाँ थ्री आया, और वन ऑलरेडी हम पहले से निकाल चुके हैं, इसलिए वन हमने पहले बार डिफ्रेंशिएट कर लिया है। एन को थ्री रखा तो यहाँ क्या आ जाएगा, यहाँ पर फाइव आ जाएगा ना, इज इक्वल टू यहाँ क्या आएगा, three square plus m square, और यहाँ पर क्या आएगा, वाई थ्री एट जीरो, और वाई थ्री की वैल्यू आप निकाल चुके हैं, तो ये आ जाएगा आपका three square plus m square, y three क्या है, one square plus m square in bracket minus m e to power m pi by two. अब जरा देखिए, अगर सिमिलरिटी देखिएगा, फाइव में यहाँ थ्री आ रहा है, फाइव कहाँ से स्टार्ट हुआ, थ्री से, थ्री कहाँ से स्टार्ट हुआ, वन से, दो कम से स्टार्ट हुआ है ना। तो अब आप डायरेक्ट वाई एन जीरो करेंगे, वाई एन लाने के लिए यहाँ क्या रखना पड़ेगा, वाई एन लाने के लिए यहाँ क्या रखना पड़ेगा, एन माइनस टू रखना पड़ेगा ना। Putting n minus two, putting n minus two in the place of n, in the place of n in equation five. और यही पहचानिएगा, देखिए जब आपने यहाँ एन माइनस टू रखा तो ये वाई एन आ गया ना, यहाँ एन माइनस टू रखा तो यहाँ क्या आ गया, यहाँ आ गया आपका एन माइनस टू का स्क्वायर प्लस एम स्क्वायर, और यहाँ क्या आ जाएगा, y n minus two at zero. पकड़ में आई बात। अब देखो आपको क्या चाहिए, एन माइनस टू, तो एन माइनस टू लाने के लिए यहाँ क्या रखना पड़ेगा, एन माइनस फोर, तभी तो आएगा एन माइनस टू, और यहाँ क्या आ जाएगा, एन माइनस फोर। तो यानी कि इसको अगर आगे हम बढ़ाएंगे तो ये आपका पहला स्टेप तो पहले से था वाई एन माइनस टू का whole square plus m square, अगले में क्या आएगा, एन माइनस फोर का whole square plus m square, और यहाँ पर आ जाएगा y n minus four at zero. ऐसे कम होता जाएगा ना, ये कम होते होते कहाँ तक जाएगा, टू ऑड है ना, तो ये थ्री फाइव वन तक जाएगा ना। तो इसको हम सिमिलरली अगर लिखेंगे तो क्या आएगा, पहले स्टेप में आएगा एन माइनस टू का स्क्वायर प्लस एम स्क्वायर, दूसरा स्टेप आएगा एन माइनस फोर का whole square into plus m square, और कम होते होते ये स्टेप आएगा, फिर ये स्टेप आएगा, फिर वन आएगा, यानी कि ये कहाँ तक जाएगा, ये स्टेप आएगा होते होते ये आएगा three square plus m square आएगा, फिर one square plus m square आएगा, और लास्ट में minus m e to power m pi by two आएगा। पकड़ में आई बात? तो इस प्रकार से इसको तो देख लीजिएगा, इसलिए हमने बोल भी दिया यहाँ एम पाई बाई टू लिखा है, एम पाई बाई टू आएगा। अब हमने कहा अगर एन इवन है तो एन को क्या पुट करेंगे हम, दो चार छः अप टू सो वन, कहाँ पर करेंगे, इन इक्वेशन फाइव। जानबूझ से इसको लिखे हुए हमें जरूरत पड़ेगी ना। देखो जब एन को टू रखेंगे तो यहाँ पर वाई फोर हो जाएगा एट जीरो, आप जब एन को टू रखेंगे, और यहाँ क्या आएगा, two square plus m square y two at zero, और वाई टू एट जीरो निकाल चुके हैं आप, m square e to power m pi by two.
तो ये क्या हो गया आपका two square plus m square, ये आएगा m square e to power m pi by two. क्यों? अब आप एन को फोर रखो तो फोर करोगे तो यहाँ क्या हो जाएगी value, y six at zero, तो ये क्या आएगा four square plus m square, और यहाँ पर आएगा वाई फोर एट जीरो, और वाई फोर निकाल चुके हैं आप, तो आएगा four square plus m square, two square plus m square, bracket में m square e to power m pi by two. पकड़ में आ रही बात नहीं आ रही है? <clears throat> E to power m pi by two. अब देखो ध्यान से, अब आपको वाई एन लाने के लिए क्या करना पड़ेगा, एन माइनस टू रखना पड़ेगा ना, तो दोबारा रख देते हैं हम, वैसे तो यही काम में आ जाता। तो अब इसको रखेंगे आप तो क्या आएगा, पुटिंग, ये दो तीन बार लिखते हैं सिमेट्री लाने के लिए, n minus two in the place of n in equation five. अब आप कहेंगे एन तो यहाँ लिखा था तो काय को लिख रहे हो, अगर एन यहाँ मानेंगे तो वाई एन प्लस टू कैसे निकालेंगे हम, क्योंकि हमसे तो एन ही बार डिफ्रेंशिएट करवा रहा है ना, हम तो जानबूझ के एन प्लस टू बार कर रहे हैं। तो जब आप एन माइनस टू करोगे तो ये क्या बन जाएगा, एन बन जाएगा जीरो, और यहाँ क्या आएगा, यहाँ आएगा एन माइनस टू का whole square plus m square, और यहाँ पर आएगा y n minus two at zero. नहीं समझे? अब आपको जब वाई एन माइनस टू करेंगे तो यहाँ पर क्या रखेंगे, एन माइनस फोर, तो यहाँ पर एन माइनस फोर हो जाएगा, यहाँ वाई एन माइनस फोर हो जाएगा। घटते घटते कहाँ तक जाएगा, y six y four y two तक जाएगा। तो यानी कि जब वैल्यू करेंगे हम आगे तो आएगा एन माइनस टू का whole square plus m square एक ब्रैकेट में, एन माइनस फोर का whole square plus m square एक ब्रैकेट में, घटते घटते कहाँ तक जाएँगे, y six y four y two, तो वाई सिक्स वैल्यू तो वही निकलेगी ना आपकी वाई सिक्स, तो ये क्या वैल्यू आएगी, एक ब्रैकेट में four square plus m square आएगा और two square plus m square आएगा, और ये आएगा m square e to power m pi by two. समझ में बात नहीं आई? तो ये वैल्यू आपकी निकल आएँगी। तो ये आपका y n at zero when n is even और व्हेन एन इज ऑड। तरीका सबका सेम है, लेंदी क्वेश्चन है तो है, ठीक है, लेकिन बहुत अच्छे क्वेश्चन है, ठीक।